स्टार्ट हम में से बहुत से लोग कुछ बनने या पाने का सपना तो देखते हैं कॉमा पर उन सपनों को साकार कुछ लोग ही कर पाते हैं स्टॉप उनकी इस सपलता के पीछे होता है उनका अदम्य साहस कॉमा सकारात्मक सोच और दरड विश्वास स्टॉप जिसकी इच्छ शक्ती जितनी प्रबल होगी कॉमा उसके लिए सफलता उतनी ही आसान हो जाएगी स्टॉप पैरा अगर हम कुछ पाने का सपना देखें तो उसे साकार करने का साहस भी हम में होना चाहिए स्टॉप इस संसार में असंभव कुछ भी नहीं है स्टॉप केवल इच्छ शक्ती जुटाने की अवशक्ता है स्टॉप द्रड इच्छ शक्ती ही सफलता का मूल मंत्र है स्टॉप कभी कभी जीवन में ऐसे शन भी आते हैं कौमा जब हमारे सामने कई विकल्प होते हैं और उनमें से हमें किसी एक को चुनना होता है स्टॉप ऐसी इस्तती में हमें अपने मन को एकागर कर खुद ही इसका निर्मान निर्ने कर लेना चाहिए क्रोधित मन किसी भी समस्या का समाधान नहीं कर पाता कौमा बल्कि समस्या को शांत मन से ही सुलजाया जा सकता है स्टॉप पैरा मैंने अक्सर इस बात का साक्षातकार किया है कि समस्या कितनी भी बड़ी क्यों न हो कौमा मनुश्य अगर अपनी पूरी शमता लगा कर इसके निराकरण के लिए प्रयास करें कौमा तो उसे समस्या का हल निकल आता है लेकिन अधिकतर लोग किसी बड़ी समस्या को देख कर ही घबरा जाते हैं और उसे दूर करने के पहले ही हार मान लेते हैं स्टॉप जबकि कुछ लोग कटिनाईयों और समस्याओं से घबराए बिना और अधिक मजबूत होकर उन कटिनाईयों और समस्याओं का सामना करते हैं स्टॉप इतिहास ऐसे ही लोगों को याद रखता है कॉमा जो कटिन से कटिन परिस्थितियों का सामना करते हुए अपने लक्षों को प्राप्ट करते हैं स्टॉप पैरा दरसल कॉमा अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए हर बाधा और बड़ी से बड़ी कठिनाई को पार कर जाना ही सफलता का सुत्र है और इसके लिए कोई भी निरने लेने में भी हिचकिचाना नहीं चाहिए कॉमा चाहे वह कितना भी असंभव लगे स्टॉप तभी हम अपने लक्ष तक पहुँच सकते हैं स्टॉप रास्ते में अगर हमारे कदम डगमगाए कॉमा यानि अगर हम समस्याओं के आगे कमजोर पढ़ गए कॉमा तो समस्याएं हमें ही निगल जाएंगी स्टॉप समस्या हमें समाप्त कर दे कॉमा इससे पहले हमें ही समस्याओं को समाप्त करना होगा कॉमा उसे जड़ से मिटाना होगा कॉमा ताकि वह अपना सिर न उठा सके स्टॉप इसके लिए हमें समस्या को समाप्त करने वाले हर कठिन से कठिन निरने पर कारिय करने का साहस दिखाना होगा यह एक देखी और जानी हुई बात है कि कोई भी बड़ा कारिय केवल योजिना बनाने से ही पूरा नहीं हो पाता है उसको पूरा करने के लिए मन में उसे पूरा करने के लिए जरूरी निष्ठा और समर्पन होना जरूरी है सच यह है कि सफलता समर्पन चाहती है कॉमा इसलिए इसे पाने के लिए हमें उसके प्रती पूर्ण रूप से समर्पित होना ही पड़ेगा कौमा अन्यथा बीच में ही हार मानकर बैट जाएंगे या फिर राह में ही भटक जाएंगे स्टॉप सफलता के रास्ते में अनेक परिक्षाएं देनी पड़ती हैं स्टॉप जब तक हम शारिरिक और मनसिक रूप से इसके लिए पूरी तरह से तयार नहीं होंगे कौमा तब तक हम न अपने लिए कोई लक्षे निर्धारित कर पाते हैं और उसे हासल कर पाते हैं स्टॉप किसी अभियान को पूरा करने के लिए बहुत सोच समझ कर बुद्धी मतापून और प्रभावी योजनाएं बनाई जाती हैं स्टॉप अगर योजना और उस अमल का तरीका पूरी तरह से परिपक्व और सही होगा कौमा तभी उस अभियान को पूरा करने के लिए कदम उठाए गए सही कदम होंगे पैरा हमारे समाज में अक्सर गुणी जनों ने कहा है कि योजनाएं अच्छी असंभव दिखने वालों स्वपनों को भी साकार कर देती हैं स्टॉप जो बिना रुके और बिना थके अपने लक्षे की ओर बढ़ता जाता है कौमा उसे एक न एक दिन सफलता प्राप्त होती है कौमा भले ही रास्ते में एक सफलता ने कई बार उसे हताश करने की कोशिश की हो स्टॉप बिना हार माने जो केवल अपने लक्षे पर नजरें टिकाए रहता है कौमा वहे बार बार एक सफल होने पर भी हताश नहीं होता कौमा बलकि फिर से दोगुनी शक्ती और उत्साह से अपने लक्षे की ओर बढ़ने लगता है और इतिहास भी ऐसे ही लोगों का गुनगान करता है अकसर मुझे सकारात्मक सोच एक ऐसान जरिया लगता रहा है कौमा जिससे सवपन जैसी असंभव और कठिन प्रतीत होने वाली योजनाओं को भी साकार किया जा सकता है जबकी नकारात्मक सोच हमें निराशा से भर देती है कौमा यह हमारी आत्मशक्ति को कमजोर करती है स्टॉप यह एक प्रकार की संक्रामक बेमारी की तरह है कॉमा जिससे ग्रसित व्यक्ति अपने साथ साथ अपने आसपास के सभी लोगों में निराश्यावादी द्रस्टी कोण को जन्म देता है स्टॉप इसलिए इससे बचना चाहिए स्टॉप हमारा मन चंचल है और इस चंचलता के कारण वह एक जगह स्थिर नहीं रहे पाता स्टॉप बिना मन के किया गया कोई भी कारिय सफलता दिलाने में कामियाब नहीं होता स्टॉप चंचल मन लक्षे की और निरंतर बढ़ने में बाधा उत्पन करता है स्टॉप इसलिए मन को पुरी तरह से एकागर और व्यवस्तित करने की आवशकता है स्टॉप सफल होने के लिए आवशक है कि हमारा मन हमारे प्रयास में पूरा साथ दे स्टॉप तभी हम अपने लक्षे की और शीकृता से बढ़ पाएंगे स्टॉप यानि हमें साफ साफ यह है पता होना चाहिए कि हमें क्या प्राप्त करना है स्टॉप पैरा कहने को हम सब आज 21 सदी में जी कर रहे हैं स्टॉप इस सदी में महिलाएं आगे बढ़ रही हैं कॉमा खुलकर अपने विचार रख रही हैं कॉमा पर आज भी कुछ चीजें ऐसी हैं कॉमा जिस पर लोग खुलकर बातें करना नहीं चाहते हैं कॉमा जबकी वे सेहत और जीवन से जुड़ी बेहद एहम बातें होती हैं स्टॉप बलकी औसत परंपरिक से लेकर आदोनिक पड़े लिखे परिवारों में भी इस मामले को सहज मान कर बात नहीं की जाती हैं स्टॉप उनहीं में से एक है महावारी जिसे मैंस्ट्रूल साइकल या पीरियट के नाम से भी जाना जाता हैं स्टॉप उम्र के साथ महिलाओं के शरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं स्टॉप कुछ बदलाव ऐसे होते हैं कॉमा जिनहें आमतोर पर लड़कियां खुद भी समझ नहीं पाती हैं और न किसी से साज़ा कर पाती हैं स्टॉप पैरा